Panchayat Aaj Tak at Varanasi.
मैं और हमसे आगे आप आ गया है बहरहाल। और हमारे साथ चूंकि कैलाश चौरसिया जी को आना था जो कि व्यस्तता हो गई है, शत्रुघ्न प्रकाश जी हमारे साथ हैं। शत्रुघ्न प्रकाश जी आप आइए, आप पूर्व जेल मंत्री भी रह चुके हैं सरकार में, जिस वक्त इससे पहले जब मुलायम सिंह की सरकार थी, और चंद मिनटों के बाद हमारे साथ जुड़ भी जाएंगे मुख्तार अब्बास नकवी साहब। दरअसल इस भूमिका इसकी सिर्फ इतनी है कि सबसे बड़ा मुकाबला बनारस, प्रधानमंत्रियों को लेकर हर कॉन्स्टिट्यूंसी का एक महत्व हो जाता है, लेकिन बनारस की बात इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि बनारस की सामाजिक और सांस्कृतिक जड़ें बड़ी गहरी है, और इतनी गहरी है कि दरअसल राजनीतिक तौर पर चाहे वो अयोध्या आंदोलन का दौर हो, इमरजेंसी का दौर हो, और उससे पहले जब समाजवादियों की बात होती थी तब भी जिक्र होता था बनारस में, लेकिन जड़ें इतनी गहरी नहीं थी जो इस बार नज़ारा नज़र आ रहा है। सड़क पर लोग जो हैं लहर की तरह बह भी रहे हैं और चाय की चुस्कियों के बीच चर्चाएं जो चल रही है वो शहर बनारस से लेकर, चाहे वो रोहनिया का इलाका हो या सेवापुरी का इलाका हो, उन तमाम जगहों पर हम लगातार देख रहे हैं कि दरअसल बनारस एक नए राजनीतिक मिजाज में ढल रहा है, खुद को ढाल रहा है। तो सबसे बड़े मुकाबले में चर्चा अब यही हो चली है कि दरअसल ये रास्ता बनारस का सिर्फ बनारस के लिए है या इस देश के लिए है। क्या हमारे पास आ, माइक की व्यवस्था है यहाँ पर कि आका के बोलना होगा सबको? किस्सा गोई चल पड़ी है इस राजनीति में कि दरअसल रीता बहुगुणा जी लखनऊ से चुनाव लड़ी तो ऐसे शख्स को चुनौती देकर आ रही है जो खुद प्रधानमंत्री बनने की स्थिति में भी आ सकता है। तो लेकिन रीता बहुगुणा जी कुछ भी कर लें, खुद तो आ नहीं पाएंगी आगे। बहरहाल एक हमें भी माइक दे दीजिए तो हम भी वहां बैठ जाएं। हेलो हेलो यस ऑन। सबसे बड़ा मुकाबला, शुरुआत राज्य में समाजवादी पार्टी की सरकार है और चूंकि उनके उम्मीदवार को आना था वो नहीं आए। शत्रुघ्न प्रकाश साहब हमारे साथ हैं। प्रकाश जी, हम आपसे एक चीज़ जानना चाहेंगे। पहली बार हमने देखा कैलाश चौरसिया जी का जहां जहां पोस्टर लगा है वहां उन्होंने लिखा है आपका सेवक। ये खेल क्या है? नेता सेवक भी हो गया, क्या मामला है ये? और ये मुकाबला क्या सेवक के लिए लड़ा जा रहा है?
तो अब देवनागरी में लिखा है, हिंदी भाषा में लिखा है, कोई इसमें <laughs> कोई भ्रम नहीं होना चाहिए। एक विनम्रता है हिंदी में शब्द की, सेवक। और वैसे तो Lok Sabha का चुनाव है, अब मान के चलना चाहिए कि सेवक, लोक सेवक, ये जितने भी प्रतिनिधि जाते हैं लोक सेवक की ही तरह रहते हैं, इसलिए सेवक लिख दिया तो मैं नहीं समझता हूँ कि इसमें कोई आपत्ति होनी चाहिए।
देवनागरी भाषा बहुत पुरानी है, लेकिन ये देवनागरी भाषा का ज्ञान इसी इलेक्शन में क्यों हुआ?
नहीं, देवनागरी लिपि है तो बहुत पुरानी, लेकिन भारतेंदु हरिश्चंद्र Varanasi में हुए और उन्होंने हिंदी भाषा को नया आयाम दिया। वैसे तो बहुत पुरानी है, मुगल बादशाह थे अमीर खुसरो साहब, उन्होंने हिंदी भी शुरू की थी। फिर लिपि में परिवर्तन होता चला गया, लेकिन मूलतः आज हिंदी की लिपि जो है, या बंगाली या फिर मराठी, ये सब देवनागरी लिपि है। इसलिए
देखी तुमरी काशी, भारतेंदु ने ही कहा था।
जी।
रीता बहुगुणा जी, जो शख्स बीजेपी छोड़कर आया, कांग्रेस के पास कोई दूसरा शख्स नहीं था, उसे खड़ा कर दिया गया। ये महामुकाबला में ये कौन सी स्ट्रेटजी है?
नहीं, वो तो बहुत पहले कांग्रेस में आ गए थे और हमारे विधायक भी हैं। प्रश्न ये है कि वो यहाँ के स्थानीय हैं, लोकप्रिय हैं और गली-गली को वो जानते हैं और बच्चा-बच्चा उनको जानता है। तो मैं समझती हूँ कि एक लोकप्रिय वो एक नेता है यहाँ के, हमारे विधायक हैं और पार्टी ने उन्हें इस काम के लिए चुना है और बहुत अच्छा चुनाव वो लड़ रहे हैं, तो इसमें कोई आपत्ति नहीं होनी चाहिए। और आप देख ही रहे हैं कि कितने कांग्रेस जनों को भारतीय जनता पार्टी ने अपने फोल्ड में लेकर टिकट दे दिया, समाजवादी ने दे दिया, समाजवादी वाले बसपा में चले गए उन्होंने टिकट दे दिया, बीएसपी वाले समाजवादी में चले गए उनको टिकट मिल गया। तो अब ये जो आप कह रहे हैं लकीरें ब्लर हो गई हैं, और अगर कोई व्यक्ति यह मान रहा है कि भारतीय जनता पार्टी गलत पार्टी थी और हमें वहाँ से हटना चाहिए और हट के आई है, तो हम उनका स्वागत करते हैं।
गालिब ने कभी दिल्ली नहीं छोड़ी संजय सिंह जी, आप कबीर के इलाके में आके खड़े हो गए। क्यों छोड़ दी दिल्ली की गलियां और बनारस की गलियां? ऐसी क्या भाग गई कि केजरीवाल को यहां आना पड़ा?
नहीं, मुझे लगता है पहली बात तो ये कि ये Lok Sabha का चुनाव है, देश की सबसे बड़ी पंचायत में प्रतिनिधि चुन के जनता अपना भेजती है, जो पूरे देश के लिए नीतियां बनाते हैं वो पार्लियामेंट में पहुंचते हैं। तो स्थानीय और बाहरी वाला मुद्दा ये मुझे लगता है कि महत्वपूर्ण नहीं है। महत्वपूर्ण ये है कि आप बनारस के मुद्दों को, उत्तर प्रदेश के मुद्दों को, देश के मुद्दों को पार्लियामेंट में कितनी मजबूती के साथ उठा सकते हैं।
लेकिन अफसोस के साथ ये कहना पड़ रहा है कि पूरा 2014 का Lok Sabha चुनाव ये जुमलों पे चल रहा है। कोई शहजादा बोलता है, कोई कहता है पाकिस्तान भगा देंगे, फिर उसके जवाब में कहा जाता है कि मुजफ्फरनगर के लोग आईएसआई के संपर्क में, जो पूरा चुनाव फिर कहीं समाजवादी पार्टी की तरफ से कुछ उग्र बयान आते हैं, कभी बस भाजपा की तरफ से आते हैं, कांग्रेस, ये पूरा चुनाव मुद्दा विहीन हो गया। सबसे बड़ी अफसोस की बात यह है कि चुनाव में भ्रष्टाचार के मुद्दे की चर्चा होनी थी, बिजली पानी की चर्चा होनी थी, उत्तर प्रदेश में बदहाल कानून व्यवस्था की चर्चा होनी थी, आज जुमलों पे चुनाव लड़ा जा रहा है। तो Lok Sabha का चुनाव 2014 का चुनाव मुद्दा विहीन हो गया और सिर्फ जो परंपरागत चुनावी तरीके थे वही फिर से आ गए, जाति के, धर्म के, मंदिर के। ये अफसोसजनक पक्ष है।
लेकिन ऐतिहासिक है, पहली बार प्रधानमंत्री पद का उम्मीदवार मुद्दा बन गया। मुख्तार साहब आएंगे, हम उनसे इस चर्चा को आगे बढ़ाएंगे। लेकिन रीटा जी, एक चीज लोगों के जहन में है कि अगर मोदी नहीं जाते अमेठी तो राहुल नहीं आते बनारस। ये कैसी संघर्ष है और ये कौन सी विचारधारा है?
नहीं, मैंने भी अभी पिछले परंपरा देखी है। वास्तविक रूप से आज़ादी के बाद से परंपरा रही है कि जो शीर्षस्थ नेता होते हैं हर पार्टी के, तो पार्टी दूसरी पार्टी वहाँ कैंपेन नहीं करती। अब लेकिन वो परिवर्तन है और कोई गलत बात नहीं है। अब अगर कोई करना चाहता है तो कोई पाबंदी नहीं है और ये बिल्कुल लोकतांत्रिक व्यवस्था है। मोदी जी वहाँ जाएं, ज़रूर जाएं, और भी जो जाना चाहे जाएं। और राहुल जी तो पूरे देश में कैंपेन कर ही रहे हैं। Varanasi में उनके आने का पहले से भी तय था, तो Varanasi आ रहे हैं, इसलिए नहीं आ रहे कि वो वहाँ गए। राहुल जी तो अवश्य आते हैं और वो आए, देखिए राजनाथ सिंह जी के खिलाफ वो मेरे प्रचार में भी लखनऊ आए थे। तो राहुल जी की का आना पूर्व निश्चय था, किसी से बंधा हुआ निर्णय नहीं है।
बड़े तीखे तरीके से माँ बेटे की सरकार बता दी गई है, ये सरकार थी क्या?
देखिए, बहुत ही शर्मनाक है, इसलिए शर्मनाक है कि भारतीय जनता पार्टी के पास शुरुआत वो कुछ भी करें, बीजेपी ने शुरू किया गवर्नेंस, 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 अच्छा प्रशासन, अच्छा शासन, और करते करते वो अपनी पुरानी परंपरा पे आ गए। 2004 में भी सोनिया गांधी और उनके परिवार पर प्रहार, 2009 में भी गांधी परिवार पर प्रहार, और चलते चलते जब 15 दिन बच गया तो 2014 में भी पूरा अटैक फैमिली पर है। पर इससे कोई फर्क इससे नहीं पड़ता कि देश की जनता इसको पसंद नहीं करती। और ये बात सही है कि मुद्दों से वो इसलिए हट गए मोदी जी क्योंकि उनका जो गवर्नेंस है, उनका जो शासन पद्धति है गुजरात की, वो काफ़ी स्कैनर में आ गई, उस पर शंकाएं होने लगी, बहस और चर्चा होने लगी। अब मैंने उनके हाल के किसी भी भाषण में अब मैंने चर्चा ये नहीं सुनी कि मैंने इतना अच्छा काम वहाँ किया था किसानों के लिए, गरीबों के लिए, युवाओं के लिए, इससे मैं उसको रेप्लिकेट करना चाहता हूँ। अब एकदम बंद कर दिया। वो रोज़ एक नया विवाद खड़ा करते हैं, कभी धर्म के नाम पर, कभी जात पर नाम पर, कभी अपने व्यक्तिगत को निरीह बनाकर कि मैं बहुत गरीब हूँ, मैं पिछड़ा हूँ, मैं दलित हूँ। अब वो कितने दलित कितने निरीह हैं वो उनकी लाइफस्टाइल बताती है, उनके घूमने का तरीका बताता है। लेकिन उन्होंने डिबेट को, डायलॉग को बिल्कुल डाइवर्ट कर दिया है और डाइवर्ट करके नॉन इश्यूज पे लाकर वो रोज़ चर्चा करा रहे हैं। अब चुनाव आयोग से लड़ रहे हैं। आप क्यों लड़ रहे हैं चुनाव आयोग से? क्या ये पहली बार हुई है कि एनएसजी के प्रोटेक्टी की ग्राउंड बदली गई है? आप तो बहुत पुराने पत्रकार हैं, बताइए कितनी बार सोनिया गांधी जी का, डॉक्टर मनमोहन सिंह का, प्रधानमंत्री का, या फिर राहुल जी की भी मीटिंग ग्राउंड्स को बदला गया है। मैं पाँच साल रही हूँ अध्यक्ष, हम पसीने छूट जाते थे, हमसे कहती थी एडमिनिस्ट्रेशन कहता था ये ग्राउंड ठीक नहीं है, तार हैं, ये ठीक नहीं है, यहाँ बिल्डिंग्स बहुत करीब हैं, हमको जीवन का प्रोटेक्शन भी करना है, एनएसजी क्या प्रोटेक्टी है? तो आपकी मर्जी नहीं चल सकती, आपको अल्टरनेटिव देना चाहिए था। अब आप चुनाव आयोग पे आक्षेप कर रहे हैं, जबकि इस देश के चुनाव आयोग ने बहुत अच्छा निष्पक्ष काम किया।
नहीं, रीटा जी, रीटा जी उस पर आते हैं। आपने चूंकि मुद्दा उठाया और नकवी साहब अभी है नहीं, हम थोड़ा सा चूंकि चुनाव का भी मौका है, दोनों शख्स से जरा एक चीज़ हम जानना चाहेंगे। प्रकाश जी, एक चीज़ हम आपसे जानना चाहेंगे, माँ बेटे की सरकार कहना ज़्यादा घातक है या मौत के सौदागर कहना ज़्यादा घातक है?
देखिए, अपनी अपनी भाषा है, अपनी अपनी समझ है। जाकी रही भावना जैसी हरि मूरत देखी तिन तैसी। अपनी निगाहों से दुनिया को हर आदमी देखता है, तो जिसकी जितनी अकल है वो उतना बोलता है। अब कौन अच्छा है कौन ख़राब है, अब ये तो हर आदमी तय करेगा, हर आदमी खुद, हर मतदाता जज है। लेकिन मैं समझता हूँ कि मुद्दा रहना चाहिए और ये सही है कि ये मूर्ति पूजक देश है, यहाँ व्यक्तियों की पूजा होती है, हर क्षेत्र में होती है, समाज के क्षेत्र में, धर्म के क्षेत्र में, राजनीति के क्षेत्र में। तो इसलिए माँ बेटा भी चलता है, बाप बेटा भी चलता है, बहन भाई भी चलता है।
नहीं नहीं शतरूद्र भाई नहीं, एक सेकेंड, इस मामले में देखिए मेरी पार्टी बहुत लोकतांत्रिक है, इक्यानवे से लेके 2014, इन 14 वर्षों में सोनिया जी खुद प्रधानमंत्री दो तीन बार उनको बोला गया बन जाए, नहीं बनी।
हम एक एक मिनट, ये
राहुल जी चाहते वो भी प्रधानमंत्री बन सकते थे। परिवार इंटरफियर नहीं करता। मैं आपसे बार बार कहना चाहती हूँ कि गांधी परिवार की प्रथम प्राथमिकता पार्टी है और वो दल को मजबूत करने में लगे हुए हैं। क्यों? क्योंकि क्षेत्रीय पार्टियों का बहुत ज़्यादा इधर उफान भारत की राजनीति में हुआ है, तो वो कांग्रेस को मजबूत करने में लगे। अब उसके लिए माँ बेटा इसलिए वो कहते हैं क्योंकि उनको रोचक लगता है कि जब वो गांधी परिवार पर अटैक करेंगे तो निश्चित रूप से चर्चा घूम फिर के वो केंद्र बन जाएगी। तो he wants to divert the issue, वो डाइवर्ट कर रहे हैं गवर्नेंस के इशू को टू इंडिविजुअल इश्यूज, और ये उनके लिए घातक होगा क्योंकि देश ये पसंद नहीं करता।
नकवी साहब आ गए, मुख्तार नकवी साहब जहाज से उतरे सीधे यहीं, बहुत बहुत स्वागत है आपका। हर कोई आपके यहाँ जहाज से ही उतर के आता है।
जी बिल्कुल सीधे।
कल हमने देखा बीएचयू में उतरे जहाज से, आपके लिए माइक तो पहले मंगवा दें।
नकवी साहब, बहस के बीच में ही आपकी एंट्री हो रही है और बहस के बीच में ही बोल दें, जिक्र हो चला है, माँ बेटे की सरकार थी नहीं लेकिन निशाना साधा गया और हमारे जहन में आपके एब्सेंस में दिमाग में आ गया, मौत के सौदागर सोनिया गांधी ने कहा था गुजरात में। मुद्दों से इतर व्यक्ति विशेष पर निशाना साधने की स्थिति क्या इस दौर की राजनीति को एक ऐसी जगह पर लाके खड़ा कर चुकी है जहां अगर आपको अपना कद बढ़ाना है तो कद वाले पर कालिख पोत दीजिए, आपका कद बढ़ जाएगा। यह स्थिति हो गई है।
देखिए, सबसे महत्वपूर्ण बात तो ये है कि हेलो
अब उन्हें मत दीजिए, वो तो हम उनको तो बोलने ही देना पड़ेगा ना।
हेलो, देखिए, सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि जो 2014 का Lok Sabha का चुनाव है वो कई मायनों में ऐतिहासिक भी है और कई बड़ी घटनाओं का गवाह भी बनने वाला है। हमने शुरू से जो है वो मुद्दा रखा सुशासन, हमने मुद्दा रखा विकास, और सुशासन और विकास के इर्द गिर्द पूरे चुनाव को हमने चुनाव के प्रचार को रखा और चुनाव में बात भी की। लेकिन अगर दूसरी तरफ कांग्रेस पार्टी या कांग्रेस पार्टी के कुछ साथी हैं, उनका आप पूरा व्यवहार देखें तो उन्होंने अपने पिछले दस सालों के कामकाज के लेखा जोखा देने के बजाय, अपने शासन या कुशासन के बारे में बताने के बजाय, गुजरात के विकास, गुजरात में क्या हुआ, गुजरात में क्या नहीं हुआ, उस पर ज़्यादा वो केंद्रित रहे। एक दूसरा, वो narendra modi जी पर व्यक्तिगत हमला, narendra modi जी पर व्यक्तिगत आरोप प्रत्यारोप, और जिस तरह की भाषा और अभद्र भाषा, यहाँ तक कि कुछ कहते हैं कि बोटी बोटी कर दी जाएगी उनकी, टुकड़े टुकड़े कर दिए जाएंगे, कुछ ने कहा वो यमराज हैं, कुछ ने कहा वो कसाई हैं, कुछ ने कहा कुछ और भाषा, जिस भाषा को कभी हम आपके कार्यक्रम में दोहरा भी नहीं सकते। ये पूरे के पूरे चुनाव को भटकाने और पूरे के पूरे चुनाव में मुद्दों से भागने का की कोशिश होती रही। लेकिन हमने कोशिश की कि हम ना इनको भागने देंगे ना भटकने देंगे, और इसीलिए हमने मुद्दे को केंद्रित रखा है। लेकिन निश्चित तौर से जब सारी सीमाओं को लांघ करके जो अटैक किया गया और व्यक्तिगत अटैक किया गया, तो लगा कि कांग्रेस पार्टी और कांग्रेस पार्टी के कुशासन का कुनबा जिस तरह से करप्शन के कुएं में कॉन्स्पिरेसी की कबड्डी खेल रहा है, तो करप्शन के कुएं में कॉन्स्पिरेसी की कबड्डी खेलने वाले का हश्र क्या होता है, वो उसी में फंस के रह जाता है। तो खुद ही अपने चाल और अपनी चतुराई के चक्रव्यूह में बुरी तरह से ये फंस गए इस चुनाव में।
मुख्तार भाई, आ, आपने भी कहा कि एक सुशासन की बात नहीं, हम लोगों ने एडवर्टाइजिंग किया। आप सिर्फ एड्स उठा लीजिए, सब यहाँ बहुत लोग बैठे हैं, रोज टीवी देखते हैं, जितने कांग्रेस के एड्स हैं, चाहे वो टीवी पे हो चाहे अखबार में हो, पॉजिटिव हैं कि हमने महिलाओं के लिए ये किया, हमने नौजवानों के लिए किया, हमने व्यापार के लिए किया, इसलिए हमको वोट दीजिए। आपका एड क्या कहता है?
इन्होंने ये नहीं किया इसलिए दीजिए, इन्होंने ये नहीं किया इसलिए वोट दीजिए। नेगेटिव कैंपेन साहब आप कर रहे हो, पॉजिटिव कैंपेन हम कर रहे हैं। तो ऐसे ही आपका आपका ये आरोप बिल्कुल गलत है, बिल्कुल गलत।
नहीं, मैं एक मैं रीता रीता जी, मैं एक चीज़ आप, आपको बहुत सम्मान के साथ, नहीं एक सम्मान के साथ, हाँ।
नहीं, एक आपने जिक्र किया था, हमको लगता है narendra modi है क्या, narendra modi है क्या? एक
आपने उनको डेमीगॉड बना दिया।
<laughs> नहीं, नहीं,
हमारे लिए तो एक मुख्यमंत्री हैं एक प्रदेश के, आप उनको डेमीगॉड बना रहे हैं। आ, एकदम
नहीं, मैं एक चीज़ मैं पूछ लूँ,
आपने बहुत चीज कसाई बोला कि आप क्या क्या जिक्र
उनको तो आप,
हाँ मैं इसीलिए, मैं रीता जी, आप रीता जी एक चीज़ मैं बताऊं,
करते चले गए, इसलिए हमने पूछ लिया वो है क्या, जरा बता दीजिए।
मैंने आपसे कह दिया narendra modi जी सबसे फेक पॉलिटिशियन इस देश के सिद्ध होंगे।
नहीं नहीं वो नहीं, देखिए
प्लीज, मैं बहुत अच्छा शब्द यूज कर रही हूँ और अंग्रेजी में सुनने में भी बुरा नहीं लगता है, आप उसको ज्यादा कॉन्ट्रडिक्ट नहीं करेंगे।
नहीं नहीं बहुत अच्छा शब्द है आपका, मैं तो अभी आया हूँ इसलिए।
हम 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 एक हम जरा जोड़ लें क्योंकि ऐसा ना लगे कि हाँ
ही
जी हाँ, मैं narendra modi जी क्या हैं बताएं।
प्रत्युष भाई बताइए। जी।
हमारे बनारस में कहावत है, कौन कौन गुण बरनो झबरी तोर, पहले खियवलू बारह मुछी अब का खियबू झोर। किन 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 गुणों का वर्णन करें, कौन क्या है। अरे आज जैसे ही दिन बदलता है दूसरा गुण सामने आ जाता है। जब आते हैं तो Gujarat model, Gujarat model, Gujarat model, और जब जाते हैं अयोध्या तो बोलते हैं राम राज लाओ, राम राज लाओ। जब जाते हैं अमेठी तो बोलते हैं छोटी जात बड़ी जात, छोटी जात बड़ी जात।
हाँ।
जब आते हैं आजमगढ़ तो बोलते हैं आतंकवाद का अड्डा है। और जब बनारस आते हैं तो बोलते हैं गंगा पूजेंगे। और गंगा जी की जब मिल जाती है अनुमति पूजने की तो गंगा जी पूजते नहीं, कहते मुझे माँ गंगा ने बुलाया है। तो गए क्यों नहीं गंगा जी तक अभी तक? तो देखिए रोज एक नए दिन आए थे गुजरात मॉडल, आके बोले गोरखपुर में 23 जनवरी को सुभाष चंद्र बोस के जन्मदिन पर कि मैं जहां जाता हूं बाप बेटा चले आते हैं।
जी।
फिर क्या बोले, नेताजी गुजरात यूपी को गुजरात बनाने के लिए 56 इंच का सीना चाहिए। अरे भैया किसका 56 इंच का सीना है? अब गुजरात बनाने के लिए उत्तर प्रदेश को आप गुजरात बनाइएगा। गुजरात की आबादी 6 करोड़, उत्तर प्रदेश की आबादी 20 करोड़, 7 करोड़ तो यहाँ गरीबी की रेखा के नीचे हैं और वो आबादी है उनकी 6 करोड़। भैया हम महात्मा गांधी को प्रणाम करते हैं, कस्तूरबा को प्रणाम करते हैं, मोरारी भाई को प्रणाम करते हैं और कुरियन को प्रणाम करते हैं।
जवाब ले भी ले लेते हैं, जवाब ले लेते हैं।
बस एक मिनट।
हाँ।
लेकिन हर हमारी भारतीय संस्कृति विविधता में एकता है, डाइवर्सिटीज। आप किसी एक राज्य को दूसरा राज्य नहीं बना सकते। वो समुद्र के किनारे है, ये गंगा के किनारे।
मुहावरा किस्सा गोई है, मतलब आप इसको इतना गंभीरता से क्यों ले रहे हैं?
नहीं, क्या मुहावरा 56 इंच का सीना चाहिए?
अरे ये अद्भुत मुहावरा है।
ये, ये अद्भुत भाई है। कौन कौन गुण वर्णो झबरी तोर, यही तो मैं कह रहा हूं।
भाई यहाँ कोई
देखिए, पहली बात आपने एक बहुत महत्वपूर्ण सवाल किया, जिस सवाल का जवाब देने के बजाय उसको जलेबी की तरह घुमा दिया गया। आपने पूछा narendra modi जी हैं क्या, और <laughs> मैं भी जानता हूं, मैं आपके साथ कई बार खा, मैं भी कई बार आपके साथ खा चुका हूं।
जलेबी बनारस की बहुत अच्छी होती है, खा के देखिए जरा, और मोदी जी को भी खिलाइएगा।
<laughs> देखिए, जो आपका सवाल था वो बहुत जायज़ था। जायज़ इसलिए था कि आ, रीता जी ने, मैं बहुत सम्मान के साथ कहता हूँ, उन्होंने कहा कि आ, हमारा विज्ञापन देखिए और बीजेपी का।
हम अगर पूछ रहे हैं कि इस दस सालों के शासन में आपने क्या किया, तो इसलिए पूछ रहे हैं कि हम विपक्ष में थे, हमारे narendra modi जी देश के प्रधानमंत्री नहीं थे, और आपको आप अगर बता रहे हैं तो आपका बताना कर्तव्य है। उसके साथ अगर हम ये सवाल पूछते हैं कि भाई दस सालों में आप ऐसा दस कौन सा काम किया जिससे कि आम लोगों के सरोकार, आम लोगों के मुद्दे और आम लोगों की समस्याओं का समाधान हुआ, और नौजवानों के रोजगार से जुड़ा हुआ मुद्दा हो, जो किसान है, जो मजदूर है, जो आम व्यक्ति है, उनको जो है आपके सरकार के रहते कोई राहत मिली हो, बड़ी राहत मिली हो, आप नहीं कर बता पाते। आप बताएंगे जी हमने जो है वो राइट टू इंफॉर्मेशन दे दिया, हमने जो है वो राइट टू फूड दे दिया, हमने तो राइट टू फला दे दिया। आप ये नहीं बताते कि राइट टू करप्शन भी आप ही ने दिया। आपके रहते जो है वो आपने कहा कि देश को हम उदारवाद के रास्ते पे ले जा रहे हैं, उदारवाद पे तो आया नहीं, उदारवाद के रास्ते पे जरूर खड़ा हुआ। आज बच्चा जब पैदा होता है तो आपको मालूम होना चाहिए पंद्रह हजार का कर्ज अपने सर पे लेके पैदा हो रहा है। तो ये तमाम चीज़ें अगर ये कमियां हैं, इन कमियों को आपको इस बात को स्वीकार करना पड़ेगा। अब इसका अटैक ये करके कि जी हमने ये, तो ये किया, गुजरात में क्या हुआ बताओ, तो गुजरात का चुनाव तो आपने कई बार इस तरह से लड़ा है और हर बार आपके इस तरह के मुद्दों का सुपड़ा साफ हुआ है। तो आ,
हम ए, ए, रीटा जी एक मिनट, ए, रीटा एक मिनट, हमको लगता है सबको जोड़ते चले।
मैं मैं पर मुझे आपको मौका देना पड़ेगा।
नहीं, नहीं, हम दे रहे हैं, दे रहे, दे रहे हैं। संजय जी, ये कोई आम आदमी पार्टी के पास कोई ऐसा मॉडल क्यों नहीं निकल के आ रहा है जिसमें बात ये हो कि हम इस रूप में इस देश को देखना चाहते हैं?
देखिए, अच्छी बात यह होती जो अभी बड़ी चिंता सब लोग व्यक्त कर रहे हैं कि भाई मुद्दों की बात होती, सुशासन की बात होती। गुजरात पे प्रश्न उठने पर narendra modi जी नाराज हो जाते हैं और केंद्र सरकार पे प्रश्न उठने पर कांग्रेस पार्टी नाराज हो जाती है। क्यों नाराज हो जाती है? कांग्रेस पार्टी ने पिछले पांच साल के अंदर देश को भ्रष्टाचार दिया, महंगाई दिया, टू जी घोटाला दिया, कॉमनवेल्थ गेम्स का घोटाला दिया, कोयले का घोटाला दिया, बैसाखी का घोटाला हुआ, हेलीकॉप्टर का घोटाला हुआ, एक के बाद एक घोटाला हुआ। और उसके खिलाफ बीजेपी जब बोलती रही तो लोगों को लगा कि इनसे कुछ उम्मीद है। लेकिन जब आप टिकट वितरण करने जाते हैं तो आप उसी येदियुरप्पा के साथ समझौता करते हैं, उसी येदियुरप्पा को पार्टी के अंदर लेके आते हैं जिसके ऊपर करोड़ों हजारों करोड़ के खनन घोटाले का आरोप है। आप उसी रामविलास पासवान के साथ खड़े हो जाते हैं जिनको जो कहते हैं कि साहब ये भारत जलाओ पार्टी है और उन्होंने माफियाओं को टिकट दे रखा है। उत्तर प्रदेश के अंदर आपने जिस आतंकवाद की चर्चा की आजमगढ़ में बैठ के आप कह रहे थे कि साहब ये आतंकवाद का अड्डा है, जिस प्रत्याशी के लिए आप गए थे वो पूर्वांचल के सबसे ईमानदार और साफ सुथरी छवि के आपके प्रत्याशी हैं, जिनके लिए आप कह रहे हैं कि उनके प्रचार में जाके और आप कह रहे हैं कि आजमगढ़ जो है वो आतंकवाद का अड्डा है। आप किस प्रकार का संदेश देना चाहते हैं, किस प्रकार का हिंदुस्तान देना चाहते हैं? सुशासन की चर्चा आप कीजिए, आप सुशासन की चर्चा किस और किस रूप में करेंगे? एक रुपए स्क्वायर मीटर पर आप अडानी को जमीन देकर, अंबानी के साथ समझौता करके, सिर्फ चंद उद्योगपतियों को गुजरात के अंदर बढ़ावा देके आप सुशासन की बात करेंगे तो आपके ऊपर कोई यकीन करेगा? भ्रष्टाचार और राजनीति के अपराधीकरण के मामले में कांग्रेस, बीजेपी दोनों पार्टियां एक जैसी हैं।
जी।
और उत्तर प्रदेश जहां हम लोग रहते हैं, कानून व्यवस्था की स्थिति हो, चाहे बिजली पानी की हालत हो, चाहे सड़कों की हालत हो, आप जिधर भी जाइएगा बदहाली ही मिलेगी आपको। इसलिए मैं कह रहा हूं कि आज मुद्दों को गायब करके कोई मौत का सौदागर बोलता है, कहीं इमरान मसूद का सवाल आ जाता है, कहीं आजम, आजम खां का सवाल आ जाता है।
हम एक मिनट, ओके ओके, ये ये एक देखिए निशाने पर आप ही रहोगे, ये एक फैक्ट है। हमें लगता है कि रीटा बहुगुणा जी भी उसमें कुछ जोड़ना चाह रही हैं, लेकिन रीटा जी एक बात तो सामने आ रही है कि कहीं ना कहीं एक स्थिति लोगों के जहन में है कि सरकार मनमोहन सरकार की थी और उसमें विकल्प के तौर पर देख रहे हैं, आपके पास कोई ऑप्शन नहीं बच रहा है, इसलिए इन्होंने गांधी परिवार का जिक्र कर दिया।
ये, ये चुनाव हो रहा है कि मजाक हो रहा है?
देखिए, मैं दो बात कहना चाहूँगी। पहले तो मैं आभार व्यक्त करूँगी मुख्तार साहब का कि उन्होंने खुद ही गिनाया कि क्या क्या हम लोगों ने किया और ये क्या गलत है क्या कि महात्मा गांधी नरेगा में काम का अधिकार देकर दो करोड़ से ज़्यादा परिवारों को उसका लाभ मिला, चौदह करोड़ बच्चों को मध्याह्न भोजन मिल रहा है। ये गलत है क्या? राइट टू फूड ये गलत है क्या?
नहीं, कागज में कि जमीन पे?
गलत है क्या? आपके भी ये गुजरात में भी देख लीजिए जाके, मध्य प्रदेश में भी देख लीजिए।
नहीं, कागज में कि जमीन पे?
और जहां तक आपने बात करी, आपने कहा था कि हम पॉजिटिव कैंपेन नहीं करते, हम बिल्कुल करते हैं। और आपने जहां तक कहा कि कर्ज से सबसे ज्यादा पर कैपिटा कर्ज अगर कहीं है हिंदुस्तान में तो गुजरात में, सबसे ज्यादा कर्जदार अगर कोई प्रदेश है तो गुजरात है। आप किसानों की बिजली ले लीजिए, हरियाणा में हम दस रुप-, दस पैसा यूनिट देते हैं, आपके गुजरात में छप्पन रुपया यूनिट किसान को बिजली मिल रही है। भैया आप जब गवर्नेंस की बात करते हैं तो आप कहीं दिखाएंगे तो, और मैं संजय जी की क्या बात करूं, आपको मौका मिला तो आप तो भाग निकले, आप तो ऐसा भागे कि पत-, कि गवर्नेंस के नाम से आप घबरा गए, थर्रा गए। जब आपने कभी कुछ, आप सिर्फ बोल, बहुत आसान होता है आरोप लगाना संजय जी, आरोप लगाना बड़ा आसान होता है।
जब भ्रष्टाचार के खिलाफ आप लोग कानून नहीं बनाने देंगे, भ्रष्टाचार के खिलाफ आप दोनों पार्टियां मिल जाएंगी। चालीस, चालीस विधायक असेंबली में मिल गए दिल्ली के अंदर, कांग्रेस बीजेपी दोनों साथ हो गए, बोले जनलोकपाल नहीं बनने देंगे।
जब कुर्सी में बैठ जाइए, कुर्सी में बैठ जाइए तब असलियत का, असलियत सामने आती है।
यही काम आपने पार्लियामेंट में किया।
इतना, इतने वादे आपने झूठे किए दिल्ली वालों से, जब पूरा नहीं कर सके, जब नहीं बन सके तो आप हट लिए।
आपने जनलोकपाल क्यों नहीं बनने दिया ये बताइए ना देश को। आप जनलोकपाल क्यों
नहीं, एक बात
हमने जन
नहीं बनने दिया आपने?
बताइए रीटा जी, एक
लोकपाल बना दिया है।
भ्रष्टाचार के खिलाफ
मिनट, एक मिनट, रीटा जी, रीटा
आ, आप
जनलोकपाल नहीं बनने
जी,
इसे देखिए, इस बार चुनाव में सीधा संघर्ष यूपी को अगर ले लीजिए तो मैं तो कहूंगी कि कांग्रेस और बीजेपी के बीच में है।
दिया, आप दोनों लोग एक हो गए।
अब ये संजय जी ठीक है अपनी बात कह रहे हैं, केजरीवाल जी बोल रहे हैं, लेकिन हर जगह पर इनका कैंडिडेट कहीं खड़ा नहीं है। कांग्रेस वर्सेस बीजेपी चल रहा है यूपी में, और ये बहुत आइडियोलॉजीज की लड़ाई है। इसमें कौन सक्सीड करता है देखेंगे।
देखिए, पहली बात, आज हम जब यहाँ पर आपकी पंचायत में बैठे हुए हैं तो इस चुनाव के और मतदान के आखिरी दौर में बैठे हुए हैं। कल जो 10 तारीख को तक जो है वो चुनाव कल का ख़त्म हो जाएगा प्रचार, और उसके बाद 12 को मतदान हो जाएगा। इसलिए ये जितनी भी चीज़ें अभी आदरणीय रीता जी ने कही, भाई हमारे संजय जी ने कही, ये सारी चीज़ें पूरे चुनाव तक ये दोहराते रहे कि गुजरात में ये नहीं हुआ, गुजरात में वो नहीं हुआ, गुजरात में ऐसा हुआ, गुजरात में वैसा हुआ, वो अदानी है, वो अंबानी है, फलां है, ढिमाका है। उसके बावजूद भी देश की जनता का मूड और देश की जनता किसको स्वीकार कर रही है और किसको रिजेक्ट कर रही है वो बहुत विजिबल है। देश की दीवारों पर मोटा मोटा लिखा हुआ है, जो 16 तारीख के वो जो मशीनें हैं, वो वोटिंग मशीनें, उससे बाहर ईवीएम मशीनें, उससे बाहर निकल आएगा।
आप तो प्रोपेगेंडा मास्टर है ना,
नहीं नहीं।
एक चीज़।
आपका प्रोपेगेंडा गजब का हुआ है।
दूसरी चीज़ दूसरी चीज़ ये कि कांग्रेस पार्टी या कांग्रेस पार्टी के कुशासन के जो साथी संगी हैं, हम उनको बिना मांगी सलाह इतनी ही देंगे कि चुनाव में हार और जीत होती है। हार और जीत की हताशा में अगर उनको ये मालूम है कि उनकी विदाई का बैंड बाजा बज चुका है, अब विदाई के बैंड बाजा के साथ साथ दिमाग का भी बैंड बाजा बजने लगे और एकदम उस रास्ते पे जा करके, और जिस तरह की भाषा, जिस तरह का व्यवहार, वो व्यवहार और भाषा निश्चित तौर से लोकतंत्र के लिए कतई अच्छा नहीं है।
अब बस
आपको इस बात को स्वीकार, आत्मचिंतन करना चाहिए कि आपने जो बोया है वो काट रहे हैं आप। आपको ये आत्मचिंतन करना चाहिए कि आपने अगर रोजगार का वायदा करके बेरोजगारी बढ़ाई तो इसलिए आपके खिलाफ आक्रोश है। आपको आत्मचिंतन करना चाहिए कि आपने कहा था कि हम पूरे देश को जो है बिजली से जगमगा देंगे, न्यूक्लियर डील कर डाली थी, कैश फॉर वोट तक कर लिया था, और बिजली को जगमगाने, बिजली से जगमगाने के बजाय एक भी आपका न्यूक्लियर न्यूक्लियर पावर सेंटर नहीं खुल पाया अब तक।
आप सात साल सर, सात साल एनडीए के, हाँ मैं बताती हूँ, हाँ मैं, मैं, मैं
आपको ये बताना चाहिए कि आपने आर्थिक देश को, वो आर्थिक को तरक्की देने की बात की थी, आज देश को आर्थिक आपदा में खड़ा कर दिया है।
नहीं
आपको
बताती हूँ ना,
रीटा जी
ये बताना चाहिए कि आपने कहा था तो रुपया कंगाल हो गया, डॉलर माला माल कैसे हो गया, ये
मैं, मैं आप, आप बोलने दीजिएगा, बोलने दीजिएगा।
नहीं हमें रीटा जी रीटा जी रीटा जी।
आपको बताना चाहिए।
मुख्तार साहब, हम भी पढ़ कर आए इकोनॉमिक्स, आप भी पढ़ रहे हैं, मैं बता रही हूँ सात दिन मैं आपसे बोल रही हूँ, सात साल आपकी एनडीए की गवर्नमेंट थी, आपसे आपने आपने एक सेकंड रुक जाइए, फॉरेक्स रिजर्व्स कहाँ छोड़े आपने?
अब बताइए ना, रुपया कंगाल हुआ, डॉलर माला माल हुआ नहीं? अरे भाई हम तो जो चुनाव हो चुका ना उसका, अरे भाई वो चुनाव हो चुका, उस पर बहस करना हो तो करिएगा आप।
113 बिलियन। अरे मुझे बोलने तो दीजिए, मुझे बोलने तो दीजिए, बोलने तो दीजिए।
वो चुनाव हो चुका 2014, 2004,
भाई आप मर्द हैं, आपकी आवाज़ ज़्यादा तेज़ है, पर हम भी कम नहीं है। आ, आ, आपके फॉरेक्स एक्सचेंज, फॉरेक्स एक्सचेंज आपने 113 बिलियन पे छोड़ा, हम 300 बिलियन पे छोड़ रहे हैं, 300 बिलियन आप कैसे कह सकते हो कमजोर हैं?
2004 का चुनाव हो चुका। ओ
हमने पांच गुना एक्सपोर्ट बढ़ाया है, ये भी सत्य है। हम कहाँ से कमजोर हो गए? आपने एक्सपोर्ट, एक्सपोर्ट आपके टाइम से, आप, आप भी चेक करिए, आप भी चेक करिए, आप भी चेक करिए, मैं भी पढ़ी लिखी हूँ।
इंपोर्ट, इंपोर्ट गलत बोल रही है, एक इंपोर्ट गलत, आप चेक करिए, आप चेक करिए, आप क्या इंपोर्ट बढ़ा एक्सपोर्ट बंद है।
और जहाँ तक आप सवाल कह रहे हैं, जहाँ तक आप बात कर रहे हैं, आप ले लीजिए अपने इसकी बोलते हैं स्टॉक मार्केट की। आप जब गए थे मैक्सिमम स्टॉक मार्केट पाँच हजार तक पहुंचा था, हमारे ज़माने में सत्रह हजार से नीचे कभी आया नहीं। गरीबी के रेखा के ऊपर तैंतीस प्रतिशत लोगों, चौदह करोड़ लोगों को हमने बाहर निकाला है। ये मत कहिए कि कुछ नहीं हुआ, जो नहीं, जो हुआ वो तो स्वीकार करिए। और देखिए, लोकतंत्र की कुछ मर्यादाएं होती हैं। जिस भाषा का प्रयोग एक प्रधानमंत्री पद का उम्मीदवार भाजपा भाजपा के कर रहे हैं, जिस तरह का आक्षेप वो गांधी परिवार से लड़ रहे हैं, जिस तरह से वो बोलते हैं, बहुत आपत्तिजनक है। मुख्तार साहब, आप तो बहुत सीनियर हैं, समझाइए। देखिए, इस तरह की भाषा नहीं होनी चाहिए, इस तरह का वाद नहीं होना चाहिए।
क्या भाषा कैसी भाषा होनी चाहिए?
जिस तरह से प्रियंका के लिए बोलते हैं, जिस तरह से राहुल जी के लिए बोलते हैं, जिस
जो जो भाषा नहीं नहीं, अगर भाषा
मैंने,
तरह से
अगर
मेरा एक कहना ये है,
सोनिया जी के लिए बोलते हैं।
अगर अगर प्रियंका जी प्रियंका
मेरा एक कहना ये, एक मिनट, एक मिनट, अगर भाषा सीखनी हो तो काशी आइए, काशी तो ज्ञान की नगरी है। आपको अगर वेद सीखना हो, पुराण सीखना हो, उपनिषद जानना हो, भृगु संहिता जाननी हो तो काशी आ जाइए। भाषा को लेकर काहे लड़ते हैं? हमारे यहाँ कहावत है, दुई की लड़ाई में तीसरे की भलाई। तो आप दोनों लड़ते रहिए, भलाई तो
लेकिन प्रद्युत
देखिए
अपने आप हो जाएगी।
जी, इन चक्कर में
आप तो लड़ाई में
प्रसून जी
बनारस भी बदल रहा है।
नहीं है,
प्रसून जी प्रसून जी,
दुई लड़ते रहे।
आप तो लड़ाई में नहीं है।
भाषा की सीमा जहां तक नांगने की बात है, जब सहारनपुर के कैंडिडेट का की भाषा सामने आई, उसके बाद अमित शाह की भाषा सामने आई, उसके बाद आजम खां की भाषा सामने आई, उसके बाद गिरिराज सिंह की भाषा सामने आई, भाषा पे नियंत्रण कहाँ रखा गया?
वसुंधरा जी, वसुंधरा,
और हताशा इस कारण हो गई, खास करके काशी में, बनारस के अंदर, तो भारतीय जनता पार्टी के लोग इस प्रकार से हताश हो गए हैं या क्या स्थिति हो गई मुझे नहीं मालूम। आए दिन कहीं पत्थर मार रहे हैं, कहीं सर फोड़ रहे हैं, कहीं डंडे चला रहे हैं, कहीं कालिक फेंक रहे हैं।
वसुंधरा
एकदम एकदम से बौखलाहट
नहीं, वसुंधरा,
नहीं हम नहीं नहीं
की स्थिति है।
वसुंधरा राजे जी ने,
मुझे लगता है कि narendra modi
नहीं मैं मैं संजय जी।
वसुंधरा राजे जी ने जाके कहा सर मुख्यमंत्री।
जी की घबराहट से, नर, narendra modi जी की हार की घबराहट से पूरे बनारस के भाजपा के कार्यकर्ता हताश हैं। बिल्कुल वो मारपीट पर उतारू हैं। डेमोक्रेसी में आप अपनी बात नहीं कहने देंगे। वोट किसको मिलता है नहीं मिलता ये तो 12 तारीख को तय होगा, 16 को रिजल्ट आएगा और तय हो जाएगा।